चलिए हम पढ़ रहेते और्गनिक केमस्ती में आयूपेसी नोमनक्लेचर आयूपेसी नोमनक्लेचर के आज इस लेक्चर में हम क्या पढ़ेंगे यह मैं आपको दिखा देता हूं नौट्स बनाने के लिए आप इसको अपनी कॉपी में ऐसी एज़िट नोट करते चलें और फिर इसका खुद से सॉलुशन करें एक बार यहाँ पर सॉलुशन देखने के बाद फिर अपनी कॉपी में अपनी नोट्बुक में खुद से इसका सॉलुशन इन सभी compound में हमें number of function group count करने है, function group identify करना है और कितने number of type of function group है, इस सब सारी चीजे हमें इसमें calculate करने है आप ध्यान से हर एक fracture को देखते चले, organic आपको बहुत आसान हो जाएगी, सच में organic आसान है ही, आपका एक ही motive होना चाहिए कि हमें अपना completion अच्छी rank के साथ cross करना है, इसी साल, नए साल की जड़वत नहीं है, तिसलिए पूरी हिम्मत, पूरा ध्यान लगा देना है इसी बार, बार-बार मोके बार-बार chance लाइफ में नहीं मिलते, एक बार मोका हाथ से निकल गिया, तो फिर बार मुस्किल वो हाथ आता है, आता ही नहीं इसलिए बिल्कुल इमान दार इसे, पढ़ाई में एकदम इमान दार होना चाहिए इमानतारी से आपको self-study जरूर करनी चाहिए हर सब्जेक्ट की कम से कम दो घंटे और उसी की self-study करनी चाहिए जो आपने आज पढ़ा है ऐसी करवर मत करना सिर्फ उसी की दो घंटे के लिए self-study करना है जो भी उस topic में आज आपने अपने सर से पढ़ा है या अपने lecture से पढ़ा है नई चीज नहीं पढ़नी है जो आज नया सीका है उसी के लिए हमें दो घंटे की practice कम से कम करनी है चलिए तो इस टार्ट करते हैं आज का lecture ही करा है हमें आज के lecture में यह problem ही solve करनी है हमें कुछ अभी तक हमने जो पढ़ा है करा identify functional groups हमें तो identify करना है function group मतलब उसकी function group की पहचान करनी है और box कर देना है तो अब function group को identify करेई और उस function group को box में या circle में करेगा and also find out the number of function group और ये भी बताना कि कितने function group है and number of type of function group और ये भी बताना कितने type के function group है clear? चलिए तो देखें कि करके पहला example अगर हम बात करें यहाँ पे तो इसमें कारवन कारवन के बीच में double bond है तो एक function group तो ये हो गया कौन सा function group हो गया ये? अलकीन यहाँ अगर हम देखें तो ये कारवन कारवन के बीच में triple bond हो गया तो ये कौन सा function group हो गया? अलकाइन ये देखें ये क्या हो गया है? अलकोहल OH group कारवन से जुड़ा है तो ये क्या हो गया है? ये अलकोहल तो कितने function group हो गया इसमें? 3 तो number of function group number of functional group तो वो कितने हो गया? 3 अगर पूछे number of type of function group number of type of functional group तो वो भी कितने हो गया? 3 क्योंकि 3 ही function group है और 3 के 3 हो फंक्सन गूरूप different है तो total function group भी 3 है और type of function group भी कितने है? 3 है second example देखें यहाँ देखें OH यह क्या हो गया एथर ओ के दोनों तुरब कारवन अटेच है तो यह क्या कहलाएगा एथर तो एक फंक्शन गुरूप तो हो गया एथर next C double bone O के बरावर में O मैंने आपको बताया था C double bone O के बरावर में अगर कोई भी हेटो एटम आ जाए sulfur आ जाए, nitrogen आ जाए, oxygen आ जाए, हेलोगन आ जाए तो यह पूरा एक ही गुरूप होता है कौन सा गुरूप हो गया फिलाल C double bone के बरावर में अगर O अच आता है तो कावोजी के असिड O, R आता है तो ester और Ns2 आता है तो amide और अगर क्या हो जाए halogen आता है तो acid highlight तो फिलाल क्या हो गया यह कारवोग्स लिख acid कारवोग्स लिख acid अब मैं आगे से acid लिखूँगा इसे बस तो कितने function group हो गए 2 तो 2 function group हो गए और type of function group भी देखें तो वो भी कितने हो गए 2, दो ही function group है दोनों function group different type के हैं type of function group भी 2 हो गए चीक है next example देखें अगर हम बात करें तो यह क्या हो गया alcohol OH group direct carbon set एच है तो यह क्या हो गया alcohol और इसकी बात करें तो O दोनों तरफ carbon set एच है तो यह क्या हो गया ether ether बोल सकते हैं या क्या बोल सकते हैं cyclic ether cyclic ether तो इसमें भी कितने function group हो गए तू और type of function group कितने हो गए तू clear next next example देखें यहां देखें जी एक तो यह हो गया carbon carbon के बीच में double bond टेक हो गया alkene क्या हो गया यह alkene एक यह OH direct carbon से टेच है तो यह क्या कलाएगा alcohol C double bond O के बरावर में hetero item मिल गया और hetero item भी कैसा C double bond के बरावर में OR तो यह पूरा एक group कलाएगा ester तो कितने function group हो गए इसमें 1, 2, 3 तो तीन function group हो गए और type of function group भी कितने हो गए 3 next carbon carbon के बीच में यह double bond मिल गया तो यह क्या हो गया alkene एक यह SH direct carbon से जुड़ा है तो क्या हो गया यह thaiol thaiol OH alcohol और halogen मिल गया carbon पे जुड़ा हुआ तो क्या मिल गया alkyl halide alkyl halide तो कितने function group हुए 1, 2, 3, 4 तो 4 function group हुए number of function group कितने हो गए 4 अगर type of function group पूछे तो भी 4 हो गए क्योंकि 4 के 4 function group different है next C double bond O के बरावर में halogen मिल गया तो यह पूरा एक ही group होगा और क्या कहलाएगा यह acid halide acid halide carbon कारुन के बीच में double bond मिल गया तो यह क्या कहलाएगा alkyne carbon पे directly halogen जुड़ी है तो halide क्या कहलाएगा alkyl halide cn cyanide o h alcohol और यह ether O के दोनों तरब कारवन है तो यह क्या कहलाएगा ether तो कितने function group हो गए 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 6 function group हो गए number of function group 6 और type of function group भी 6 हो गए क्योंकि हर एक function group different है कोई भी repeat नहीं हुआ है next देखें next अगर function group की बात करें तो देखें n is 2 यानि के n क्या हो गया यह amine क्या हो गया यह amine amine भी कैसा एंड डारेक्ट एंड डारेक्ट ली एक कारवन से टेच है तो वन डिग्री amine यहां देखें यह भी amine और टू डिग्री amine डिफरेंट function group में count किये जाते हैं मैंना आपको बताया था point to remember कि एक ही function group ऐसा है amine जिसके degree बतलने से family बतल जाती है यहां देखें इसमें बात करें तो c double bone o के दोनों तरफ कारवन है तो क्या हो गया यह ketone और यह CHO क्या हो गया aldehyde क्या हो गया यह aldehyde कारवन कारवन के बीच में double bone है तो यह क्या हो गया alky तो कितने function group हो गए त्री तीन function group है और type of function group पूछएगा तो भी क्या हो गए त्री ही हो गए क्योंकि तीनों ही function group डिफेंट है नेक्स देखें c double bone o के दोनों तरफ कारवन है तो यह क्या हो गया ketone यहां देखें जब भी terminal पे co मिल जाए तो यहां पर अगर balance की बात करें तो यहां एक hydrogen होगा इस कारवन की four balance यह अगर complete करें तो और यह c double bone o के एक तरफ ह हो जाए तो यह से क्या बोलते है aldehyde ch तो यह क्या हो गया है aldehyde तो कितने function group हो गए two और type of function group पे कितने हो गए two तो कि दोनों ही function group different है एक ketone है और एक aldehyde है यहां बात करें c double bond o के बरावर में hetero item हो गया तो यह पूरा एक ही group होगा और कौन सा होगा इस को के आगे क्या लगा होगा है कारवन तो यह पूरा क्या क्या लाएगा esther क्या हो गया यह esther तो एक ही function group है और एक ही type है देखिए o के दोनों तरब अगर co group हो oxygen से directly co group अगर attach हो तो इसे बोलते है acid and hydride तो यह क्या हो गया त्यान रखें oxygen से directly अगर co group attach है तो क्या बोलते है इसको acid and hydride तो एक ही function group हो गया और एक ही type हुआ यहां बात करें तो देखिए co aldehyde क्या हो गया यह aldehyde यहां बात करें c double bone के रवर में n तो यह क्या हो गया amide कैसा हुआ और एन दो carbon से touch है एक यह और एक यह तो यहां पे क्या होगा एक वो hydrogen होगा तो यह क्या है amide कैसी 2 degree 2 degree amide हो 3 degree amide हो amide की degree के बतलने से कोई फरक नहीं पड़ता carbon carbon के बीच में double bond है तो यह क्या हो गया alkene n क्या हो गया amide और amide कैसा यह n nitrogen दो carbon से touch है एक इधर और एक इधर तो यह 2 degree amide तो कितने function group हुए 1, 2, 3, 4 4 function group हुए और 4 ही क्या हो गया इसमें type भी 4 हो गया क्योंकि 4 के 4 function group different है next देखिए next अगर हम इसकी बात करें तो देखिए इसमें यह क्या हो गया OH alcohol यह क्या हो गया 1 degree amide n है तो amide 1 degree क्यों है क्योंकि nitrogen सिर्फ एक ही carbon से touch है यह nitro इसकी बात करें C double bond carbon में O, R ET मतलब Ethyl मतलब carbon chain तो यह क्या हो गया Ester Ester Cyanide यह amide और कैसा 3 degree amide 3 degree amide क्यों हो क्योंकि nitrogen 3 carbon से touch है ME मतलब Methyl Methyl मतलब CH3 Ether O के दोनों तरफ देखो carbon है और यह fair amide हो गया और कैसा 2 degree amide क्योंकि end 2 carbon से touch है बस तो देखे कितने function group हुए 1 2 3 4 5 6 7 8 तो इसमें number of function group कितने हो गए 8 अगर type की बात करें तो type भी 8 ही हो जाएंगे क्यों कोई भी repeat नहीं हुआ है amide repeat हो रही है मगर यह 1 degree amide है यह क्या है 1 degree amide और यह क्या है 3 degree amide और यह क्या है 2 degree amide और amide को मैंने आपको बताया है अगर degree बतले गी तो वो different function group में count करेंजा अपका है इसलिए number of type of function group बे कितने हो गए 8 और number of function group बे कितने हो गए 8 next next अगर हम बात करें तो देखिए क्या हो गया यह thiol यह क्या हो गया alcohol यह क्या हो गया ketone यह क्या हो गया alkene यह क्या हो गया cyanide cn और यह होगा isosynide nc यह होगा isosynide चिक तो कितने function group होए 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो six number of function group होए अगर type की बात करें तो सभी क्या है different type के है तो type of function group बे कितना हो गया six यहां देखिए carbon carbon की बीच में double bond है तो alkene नहीं alkene नहीं होगा यह क्या है aromatic compound है double single double single double single complete conjugation आ गया पूरी cycle में alternate double single बूंड आ गया तो इसे क्या बोलते है यह बेंजीन है वैसे और यह क्या कहलता aromatic hydrocarbon तो aromatic hydrocarbon तो इस function group का नाम जा जाएगा aromatic hydrocarbon तो मैंने आपको बताया था कि अगर कोई aromatic compound हो जाए तो alkene group नहीं होता वो अपना एक group होता है जिसे बोलते हैं aromatic hydrocarbon छिक next हाँ यहाँ देखें तो यह alkene होगा क्योंकि यह alternate double single bond पूरी cycle में नहीं आ रहा तो इस सिर्फ क्या होगा alkene तो इसमें एक ही function group हुआ और एक कही type हुआ इसमें भी एक ही function group हुआ और एक ही type है कौन? alkene carbon carbon के बीच में triple bond है तो alkene और एक ही function group है और एक ही type है यह इसमें कोई भी function group है आपको नहीं दिखाई दे रहा तो फिर ना तो कोई double bond है ना कोई triple bond है ना कोई hetero item है कहीं भी कुछ नहीं तो बस यह सिर्फ क्या कहलाता है? alkene और यह less addictive होती है इसलिए इसे paraffin बोलते हैं यह जल्दी से reaction नहीं करती ठीक है? किस की बज़े से? non-polar होने की बज़े से कोई hetero item present नहीं है तो कोई polarities में नहीं आती है next देखे अगर हम बात करें यहां पे तो रहे कारवन कारवन के बीच में क्या है? double bond तो क्या हो जाए? अब तुम काओगे यहां पे भी single bond है यहां भी alkyne तो alkyne नहीं alkyne तो सब ज़ेगा होता है यह जब कुछ ना हो कोई भी function group ना हो तब हमने alkyne नाम दिया है कारवन कारवन के बीच में double bond है तो alkyne कारवन कारवन के बीच में triple bond मिल गया तो alkyne तो कितने function group हो गए? 2 और type of function group भी कितने हो गए? 2 क्योंकि दोनों function group different है यहां देखिए OH direct carbon set h है तो क्या हो गया? यह alkyne और एक ही function group हो गए इसमें और एक ही type होगा O के दोनों तरब क्या है? कारवन तो क्या हो गया यह? तो एक ही function group है और एक ही type है यह भी क्या हो गया? ether इससे कोई फरक नहीं पड़ रहा है कारवन चेन कितनी बड़ी है हमें तो यह चाहिए कि बस oxygen direct carbon set hोना चाहिए दोनों side तो यह क्या कहलाएगा? ether यह देखिए O के दोनों तरब क्या है? कारवन तो यह क्या हो गया? ether यह क्या बोल सकते हैं? cyclic ether क्योंकि यह cycle क्या अंदर है और यह क्या हो गया? कारवन कारवन के बीच में double bond है तो एक alkaline तो कितने function group हो गया? दो और दो ही type हो गया क्योंकि दोनों function group अलग है एक alkaline है और एक ether यहाँ देखिए तो O के दोनों तरब कारवन है तो यह क्या बोलेगा ether मगर cycle बनाना तो cyclic ether भी कह सकते हैं cyclic ether एक ही function group है और एक ही type है नेक्स देखिए अगर हम बात करें तो यह C double bond O के दोनों तरब कारवन है तो क्या हो गया यह ketone यह देखिए terminal पे C double bond O balance ही पूरी करूंगा तो यहाँ एक हैज क्योंकि C double bond O के एक तरब कारवन है और एक तरब क्या गया hydrogen तो यह ketone नहीं होगा LD हैड होगा ketone तब ही होता है जब C double bond O इसकी बात करें तो यह alkene है और इसकी बात करें तो यह alcohol है तो यह ketone हो गया एक alkene हो गई और यह क्या हो गया alcohol तो कितने function group मिले इसमें तीन और type of function group पूछे तो वो भी कितने हो गया 3 क्योंकि तीन और ही function group different type के हैं यह देखिए ketone CO के दोनों तरफ कार्वन है और यह कार्वन कार्वन के बीच में double bond तो alkene तो यह alkene है और यह ketone है ठीक है कितने function group हो गए 2 number of function group 2 और type of function group B क्या हो जाएंगे 2 C double bond O देखिए CHO क्या हो गया यह aldehyde aldehyde CO के दोनों तरफ कार्वन प्रिजेंट है तो क्या हो गया ketone OH तो क्या हो गया alcohol और यह CO क्या हो गया ketone नहीं यह पूरा function group क्या होगा एक होगा ठीक और क्या होगा यह C double bond O के बारवर में मैंने बताया था C double bond O के बारवर में जब भी hetero item डारेक्ट जुड़ जाए तो वो पूरा function group एक होता है और C double bond O के बारव में अगर O जुड़ जाए तो काउजिक असिड OR जुड़ जाए तो ester X जुड़ जाए तो halogen अलाव acid halide और अगर N जुड़ जाए तो amide तो यह क्या हो गया acid halide क्या हो गया यह कार्वोक्ज लिए असिड कार्वोक्ज लिए असिड ठीक है तो कार्वोक्ज लिए असिड और यह ketone तो कितने function group हो गया इसमें दो और type of function group भी कितने हो गया टू नेक्स्ट जी C triple bond N यहीं के C N क्या हो गया यह cyanide यहां देखें कार्वन कार्वों के बीच में double bond तो यह क्या हो गया अलकीन और फिर C N आ गया तो क्या हो गया यह cyanide तो कितने function group हो गया टू और type of function group भी कितने हो गया टू फिर सेम कहानी C double bond के बरावन में heteroatum और क्यों सा है OH तो यह क्या हो गया कार्वोंक्स लिग एसिड कार्वोंक्स लिग एसिड यह देखें C N ऐसे नहीं कहोगे NC क्योंकि जो मेंचेन है वो यह है मेंचेन से कार्वन और कार्वन से जुड़ा है nitrogen तो यह C N क्या होगा cyanide अगर मेंचेन इदर होती तो यह NC हो जाता फिर यह आईसो cyanide तो फिलाल तो यह क्या है cyanide क्योंकि इदर से इदर को चल लए यहां पे देखें N के बाद आ रहा है C क्योंकि मेंचेन यह हो गई कार्वन की तो यह क्या होगा ISO समझ मागए यहां थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है आपको तो यह C पे N है और यहां N पे C है तो यह cyanide है और वो ISOCyanide है तो दो function group हो गई इसमें और type of function group भी कितने हो गई यहां देखिए जी कार्वन कार्वन के बीच में double bond है तो यह क्या हो गया alkene OH alcohol C double bond और C double bond के बरावर में क्या मिल गया OH यानि कि C double bond के बरावर में हेटर आटम मिल गया तो यह पूरा क्या हो जाएगा कार्वोक्सलिक असेट कार्वोक्सलिक असेट तो कितने function group हो गई 1, 2, 3, 4 तो 4 इसमें number of function group हो गई और type of function group भी कितने हो गई 4 नेक्स देखिए OH है तो क्या होगा alcohol नहीं अब यह direct benzene से जुड़ा है यह direct aromatic compound से जुड़ गया है तो यह पूरा क्या क्या लगता है phenol तो इसे क्या बोलेंगे phenol यहाँ देखिए OH direct benzene से जुड़ गया तो यह क्या क्या लाएगा phenol अब यह alcohol नहीं क्या लाएगा यह OH direct इस carbon से जुड़ा है और यह carbon benzene का carbon नहीं है वो OH direct benzene के carbon से जुड़ा था तो वो phenol और यह क्या होगा alcohol तो दो function group हो गए एक alcohol और एक phenol और दो ही type हो गए दो function group हो गए दो ही type हो गए यहाँ देखिए यह क्या है alcohol यह भी क्या है alcohol अगर हम बात करें इस carbon की तो यह 2 degree carbon है इस carbon की बात करें तो 3 degree है तो एक 3 degree alcohol है और एक 3 degree alcohol और एक 2 degree alcohol है तो अगर इसमें पूछे function group कितने हैं number of function group तो 2 है अगर type of function group पूछे तो वो 1 है क्योंकि यह भी alcohol है वो भी alcohol है और degree के change करने से alcohol की family नहीं बदलती तो यह एक ही family में count के जाएंगे एक ही function group में count के जाएंगे तो number of function group तो दो है एक तो यह alcohol है और एक ही alcohol है मगर इसमें type of number of type of function group पोचे तो एक क्योंकि वो भी alcohol यह भी alcohol तो दोनों का type सेम है तो एक ही टाइप का function group है next जैसे मैंने आपको बताया था O से directly अगर CO जूड़ जाए दोनों side तो अगर एक oxygen directly 2 CO group से जूड़ जाए तो ये पूरा क्या होता है acid and hydride तो देखो ये भी क्या होगा O directly 2 CO से जूड़ रहा है तो ये भी क्या क्या लाएगा acid and hydride तो दोनों ही क्या है ये acid and hydride है यहां देखिए तो एक ही जैके amine ये क्या होगिया 1 degree amine N आगिया तो amine N आगिया तो amine मगर ये कैसा है 2 degree क्योंकि N दो कार्वन से टेच है एक इधर एक इधर वो 1 degree क्यों हुआ क्यों हुआ क्योंकि A की कार्वन से टेच था और ये भी amine मगर ये amine कैसा है 3 degree 1, 2 और एक 3 कार्वन से टेच है तो ये 3 degree amine तो कितने function group है इसमें 3 और type of function group भी 3 होंगे क्योंकि amine की degree बदलने से family बदल जाती है ये माँ आपको कई बार बता चुका हूँ एक ही function group ऐसा है amine जिसके degree चेंज होने से family चेंज होती है बागी किसी और function group की degree चेंज होने से family नहीं बदलती नेक्स देखे ये हैलोजन directly carbon से attach है तो ये क्या कलाएगा S-halide alkyl halide क्या हो गया ये alkyl halide ये हैलोजन direct benzen से जुड़ी है तो इसे बोलते है aryl ये क्या कलाता है aryl halide ये देखिए ये क्या है direct carbon से जुड़ी हूई है तो alkyl halide alkyl halide c double bond o के बरावर में hello जना गई तो ये पूरा क्या क्या कलाएगा एक group होगा और ये क्या क्यानाता है acid halide acid halide तो ये alkyl halide है ये acid halide है और वो aryl halide है कितने function group होगा इस में दो तो function group है दो ही type of function group भी यहाँ देखिए cn sinus साइनाइड तो यह क्या हो गया? साइनाइड, यह Nc, आईसो साइनाइड, O, एथर, क्या हुआ है ये? एथर, O के दोनों तरब देखो कारवन है, ये क्या कहलाएगा? एथर, साइकल ही कितना नहीं होगा, इस अब यह ऑप छिजेन, आदर नहीं है, तो कितने function group हो गए इसमें 3, number of function group 3 और type of function group भी कितना हो गए 3 next देखें यह COOH देखो यह है यह COOH ऐसे भी लिख सकते हैं CO2H तो वही लिखा हुआ है तो यह क्या हो गया कार्वाक्स लिख एसेड कार्वाक्स लिख एसेड OH क्या कहलाएगा एलकोहल C double bond O देखो इस C double bond O के एक तरफ तो कार्वन है और एक तरफ यह H होगा तो यह क्या कहलाएगा LD हाइट C double bond O के इधर भी कार्वन है उधर भी कार्वन है तो यह क्या कहलाएगा कीटोन तो कितने फंक्शन ग्रूप हुए? 1, 2, 3, 4 तो 4 नंबर फंक्शन ग्रूप हुए और टाइप भी 4 ही है क्योंकि कोई भी फंक्शन ग्रूप रिपीट नहीं हो रहा है यह देखिए C डिवल बोनों के रोर में हैट राटम मिल गया कौन सा N तो यह क्या हो जाएगा Amide क्या होगा यह Amide यह N है तो क्या किलाएगा Amide ठीक है डिगरी की बात करेंगे तो यह 2 डिगरी Amide है और वो भी डिगरी की बात करेंगे तो 2 डिगरी Amide है तो दो फंक्शन ग्रूप है और दो ही टाइप है तो इसे क्या लिखेंगे हम two degree amide यहां देखिए amide में degree की लिखने हैं जब बतने हैं क्या degree से change नहीं होता मगर वो amide में मगर amide में आपको degree लिखनी पड़ेगी कि two degree amide है two degree amide है कि three degree amide क्योंकि degree के बदलने से family बदल जाती है तो इसमें आप amide नहीं बोलेंगे two degree amide बोलेंगे वहां आप amide बोल सकते हैं two degree amide बोलो क्या amide बोलो एक ही बात है यहां देखें जी C double bond O के बरावर में C double bond O के और में O, R मिल गया तो यह क्या खेलाएगा इतना Ester और यह C double bone के और में क्या मिल गया है? OH देखो C double bone के और में इधर H ले लूँ तो आपको दिखाए देगा LD है मगर अगर कोई हेट्रो एटम आता है तो पहले हेट्रो एटम को पिर फेंस दे जाएगी तो यह क्या हो जाएगा? LD हैट ना होके क्या हो जाएगा? यह Ester Carbolic Acid और दो ही टाइप होगा है यहाँ देखें, Carbond कावन के बीच में double bone, Alkene, यह भी Alkene और यह भी क्या होगा? Alkene तो यह भी Alkene है, यह भी Alkene है, और यह भी Alkene है तो कितने function group हो इसमें? तीन मगर type of function group पूछेगा तो वो 3 नहीं होगे वो कितना होगा? एक, क्योंकि तीनों ही function group सेम है, Alkene, Alkene, Alkene यहाँ गर हम बात करें, तो देखें यह Carbond कावन के बीच में double bone और यह आगे alternate नहीं चल रहा है देखो double, single, single तो यह सिर्फ Alkene होगा और यह क्या है? यह circle का मतलब है किसके अंदर alternate double single bone आ गए होगे तो यह क्या क्यलाएगा? Aromatic HydroCarbon जिसमें दो function group हुए दो function group हुए और दो ही type हुए एक Alkene और एक Aromatic HydroCarbon ठीक है? यह कुछ question है और देखें अब next question आगे यह कह रहा है degree of carbon and hydrogen hydrogen और carbon की degree तो अगर हम बात करें तो मैंने आपको बताया था किसी भी carbon की degree decide होती है कि वो directly कितने कारवन से directly कितने अनुदर कारवन से attach है अगर अनुदर 1 कारवन से attach है तो 1 degree, another 2 कारवन से attach है तो 2 degree और कोई भी carbon अनुदर 3 कारवन से attach है तो 3 degree और कोई भी carbon अनुदर 4 कारवन से टेच है तो वो 4 डिगरी कारवन होगा चाहे वो single bonded हो चाहे वो double bonded हो इससे मतलब नहीं है मतलब है कि कोई भी कारवन अनोधर directly कितनी कारवन से टेच है और 1 डिगरी कारवन पे लगने वाले H 1 डिगरी हाइटोजन थे 2 degree carbon पे लगने वाल H, 2 degree hydrogen थे और 3 degree carbon पे लगने वाल H, 3 degree hydrogen थे 4 degree carbon पे H कभी भी नहीं होता क्योंकि उसकी चारो बलेंसी अनुदर carbon से फिल हो चकी होती है 1 degree carbon पे 1, 3H भी हो सकते है 2H भी हो सकते है, 1H भी हो सकता है और 0 भी हो सकता है, कोई जरूरी नहीं है मतलब 1 degree, 2 degree और 3 degree पर एच हो भी सकते हैं और नहीं भी मगर 4 degree पर कभी एच नहीं होता देखिए ये कारवन डारेक्टली से एक कारवन से टाइच है तो 1 degree ये कारवन भी डारेक्टली से कारवन से टाइच है तो 1 degree यह carbon directly 4 carbon set h है another 4 से तो यह 4 degree 1 degree h count करोगे तो 3, 3 6, 3 9, 3 12 और 3 15 तो 15, 1 degree h कितने हो जाएंगे इसमें? 15 अगर 2 degree h की बात करेंगे तो यही 2 carbon होगे कितने हो जाएंगे? 2 अगर 3 degree h की बात करेंगे तो 1 होगा और 4 degree h नहीं होता यहाँ बात करें देखिए यह carbon another 1 carbon set h है तो 1 degree यह carbon 1 और 2 set h है तो 2 degree यह carbon 1 और 2 set h है 2 degree यह carbon भी 2 carbon set h है 2 degree यह carbon single carbon set h है 1 degree इस पे कितने हैं? देखिए इस 1 degree पे कितने हैं? 3 इस 2 degree पे कितने हैं? 1 इस 2 degree पे कितने हैं? 2 तो मैंने आपको बताया था कि 2 डिगरी कारवन पर H एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, काउंटिंग तो करी लोगे, अगर 1 डिगरी H की बात करें तो 3 और 3 कितने हो गए, 6, 2 डिगरी H की बात करें तो 1, 1 और 1, 2 और 2, 4, कितने हो गए, 4, यहां दिखे, यह कारवन होगा, यह भी कारवन होगा, और यह कारवन होगा, इस कारवन की एक बलेंसी कंप्लीट हो रही है, तो 4 बलेंसी कंप्लीट करने के लिए कितने होंगे, इस पर 3, ऐसे यहां पर भी कितने होंगे, यह टाइप से 3, यह कारवन डिगरी H की बात करेंगे, तो 3 और 3, 6, 2 डिगरी H की करेंगे तो इस कारवन पे कोई भी हूं नहीं रहा, तो देखो 2 और देखिए यह benzen है मैंना आपको बताया थे सरक्ल का मतलब होता है alternate double single bond तो हर एक कार्बन की कितनी ब्रिंसी पूरी होगी एक दो और एक double bond भी होगा निकिती तो तीन ब्रिंसी होगी तो हर एक कार्बन पर क्या होगा एक एक होगा और हर एक कारवन कैसा है इसमें 2 डिगरी क्योंकि ये कारवन एक और एक दो से जुड़ा है ये कारवन देखो एक और एक दो से तो हर एक कारवन दो कारवन से टेच है तो हर एक कारवन इसमें 2 डिगरी कारवन है तो 2 degree carbon कितने हो जाएंगे 6 और 2 degree hydrogen भी कितने हो जाएंगे 6 यहां बात करें तो यह carbon भी हर एक carbon 2 degree है लेखो हर एक carbon अनुदा 2 carbon से टेच है इसकी बात करो तो एक रिख दो मगर इस carbon की 2 balance ही पूरी है तो 4 करने के लिए हर एक पे 2-2 H होंगे चीक है कर लोगे अब तो इसको sold कोई गया अब तो यह sold चीक है इस तरीके से 2-2 H होंगे हर एक carbon कैसा होगा 2 degree clear यह इसकी बात करो यह मैं पहले भी किरा शुका हूँ दिखिए तो आपको क्या है यह carbon होगा यह carbon होगा यह carbon होगा यह carbon होगा यहां, यह सब जगे carbon होगे, जहां भी starting है, जहां भी crossing है, turning है, यहां सब जगे कितने हैच होगे, 3, 3, 3, 3H, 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 यहां कोई भी हैच नहीं होगा, यहां कोई भी नहीं, यह सब 1 degree, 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 हर एक carbon पर यहां कितने हैच होगे, 3, इस पर भी कितने हैच होगे, 3 इस पे भी कितने एच होंगे 3 इस टाइप से 3, 3, 3 कर लोगे काउंट अब तो नेक्स देखे अगर हम बात करें तो ये कारवन 3 डिग्री है और ये भी 3 डिग्री है ठिक, बाकि ये सब कैसे है 2 डिग्री, 2 डिग्री, 2 डिग्री, 2 डिग्री ये भी 2 डिग्री सब 2 डिग्री और 2 डिग्री हैं सब पे 2-2 H भी लगए होंगे 4 बलंसी पूरी करने के लिए क्योंकि हरे कार्वन की 2 बलंसी पूरी होगी मगर इस पे सिर्फ एक H होगा और इस पे भी सिर्फ एक H होगा तो काउंट कर लेंगे अब तो आप कितने 2 डिग्री कार्वन हैं कितने 1 डिग्री कार्वन हैं कितने फ्राइटोजन हैं अरे बस समझें इस टाइप से नेक्स ये कार्वन है ये कार्वन है ये कार्वन है ये कार्वन है ये कार्वन ये कार्वन इस कारवन की बात करें तो बन डिगरी, इस कारवन की बात करें तो फ्री डिगरी, इस की बात करें तो बन डिगरी, इसकी बात करें तो टू डिगरी, एक और एक दो से जुड़ा है, ये भी टू डिगरी, एक और एक दो कारवन से और ये बन डिगरी, एच की बात करें तो इ इस पे भी कितना एच हो जाएंगे थ्री, ठीक है, यहां देखिए, यह सब जगे यहां क्या होंगे, कारवन, यह सब जगे क्या होंगे, कारवन, इस कारवन की बात करें तो वन डिगरी, इस की बात करें तो वन डिगरी, इस कारवन की बात करें तो फोर डिगरी, क्योंकि एक एक दो और एक तीन और एक चार इसकी बात करें तो डिगरी इसकी बात करें तो ठी डिगरी एक दो और एक तीन और इसकी बात करें तो बंटी इस पे दो एच होंगे इस पे एक एच होगा इस पे तीन एच होंगे इस पे कोई भी एच नहीं होगा इस पे फिर तीन एच होंग और यहां पे फिर थ्री एच होंगे किलियर काउंटिंग हो जाएगी हो यहां देखिए इस बेंजीन पे यह सब जगे यहां कारवन है और हर एक बेंजीन पे यह अल्टरनेट डबल सिंगल बॉंड होता है तो यहां पे तीन बिलंसी पूरी हैं इस कारवन पे फिर थ्री एच होंगे तो अगर इसकी बात करें तो यह टू डिगरी यह टू डिगरी यह टू डिगरी हर एक कारवन टू सेट है च और यह कैसा हो जाएगा थ्री डिगरी कारवन एक दो और एक तीन से और यह कैसा होगा बन डिगरी यहां देखिए यह कार्वन होगा यह कार्वन यह कार्वन यह कार्वन यह कार्वन यह कार्वन जहां भी टरंडिंग है क्रोसिंग है स्टार्टिंग है एंडिंग है वह सब कार्वन होगा यह कार्वन कैसा होगा टू डिगरी यह कार्वन एक दो और एक तीन से जोड़ा है त 2 बोन्ट से तो इस पे दो 20 एच पर लेनंसलों दो 252 कर्मोलिय को वियरी को हैंज कि अद्य क्रॉट करनेज यहां भी यह जो करते हैं कि एक दो तीन चार वालन सीख सब्सक्राइब मेन प्हुक्णें और एक आच निए होगा तरिएल कि टीज़ाे में हगे उसका respective कारवन, मतलब alcohol जिस कारवन पर attach है उस कारवन की जो degree होगी वो ही alcohol की degree होगी तो आपको तो बस यह देखना है कि OH किस कारवन से attach है, इस कारवन से और यह कारवन, single कारवन से attach है तो यह क्या कर लाएगा, 1 degree कारवन तो यह होगा 1 degree alcohol इसकी बात करें तो यह OH इस कारवन पर attach है और यह कारवन डिरेक्ली एक कारवन से attach है तो यह 1 degree alcohol यहाँ देखें यह OH इस कारवन पर attach है और यह कारवन दो कारवन से attach है तो यह कैसा कहलाएगा, 2 degree carbon तो यह कैसा कहलाएगा, 2 degree alcohol यहाँ देखें ओ एच इस करणवन पर टैश है यह करणवन एक एक दो और एक तीन करणवन से टैश है तो यיא ठीडिगरी करणवन होगा तो ये ठीड़ी अल्को है किरो हम देखे हैं अगर हम बात करें दिखिए ये ओच इस कारवन पर टेच है और ये कारवन एक दो और तीन कारवन से टेच है तो ये का किलाएगा थ्री डिगरी ऐलकोहल ये ओच जिस कारवन से टेच है वो कारवन एक दो और थ्री कारवन से टेच है तो ये थ्री डिगरी कारवन हुआ तो ये थ्री डिगरी अलकोहल हुआ ओच इस कारवन पर टेच है और ये कारवन सिंगिल इस कारवन से टेच है तो ये 1 degree carbon हुआ तो ये 1 degree alcohol हुआ ओज इस carbon पर टेच है और ये carbon एक, दो और एक 3 पर तो ये क्या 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 लाएगा 3 degree carbon तो वो 3 degree alcohol ओज जिस carbon से टेच है देखो ये वो 1, 2 और 3 carbon से टेच है तो ये 3 degree carbon हुआ तो ये क्या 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 लाएगा 3 degree alcohol Clear? जिलियर, सीमसों का बगा नभी सिंग्मा नाधर प्यवडव, यहां कहीं भी सिंग्ल बोन्ड वोन्ड होता है, तो टिपल बॉने मेंbod एक sigma और rest two क्या होंगे? ऑपाई bond ठीक है? और एक bond मिलके बना होता है कितने electron से? तू electron से, अगर वो bond पूछ रहा है, तो जैसे इसमें bond पूछे, सिग्मा bond पूछे तो एक और सिग्मा electron पूछेगा तो कितने? मतलब जितने bond होते हैं उसका double क्या हो जाएगा electrons तो देखेजी single bond है sigma, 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 sigma तो कितने sigma हुए? 4 sigma और 4P कैसे है? carbon hydrogen बाले यहां बात करें single bond है sigma, single bond है sigma multiple bond में एक sigma, एक πाई sigma और sigma तो 2 to 4 और एक 5 तो 5 sigma और 1 πाई यहां देखें sigma, sigma, sigma तो 3 तो क्या हो गए? sigma bond जिसमें 2 क्या होंगे? 2 तो होंगे carbon hydrogen वाले और 1 क्या होगा? carbon carbon की middle का और 2 क्या होंगे? pi bond clear? next यह carbon है तो इस carbon की balance पूरी देखिए तो चेक कर यह 1, 2, 3 तो इस पे 1 hydrogen होगा 4 करने के लिए तो एक एक H होगा तो 4 sigma तो यह हो गए 4 ही sigma, 1, 2, 3, 4 4 sigma यह 4 sigma carbon कारवन कारवन वाले तो कितने हो गए? 8 sigma और pi bond कितने हो जाएंगे? 2 पूछें, carbon hydrogen वाले sigma कितने है? 4 और carbon carbon वाले कितने है? 4 तो वो भी carbon hydrogen वाले भी 4 और देखें, 3 में से 4 तो हो गए carbon hydrogen वाले और 4 क्या हो गए? carbon carbon यहां देखें, 1 sigma और 1 sigma और यह क्या होंगे? 2 pi bond तो 2 sigma, 2 pi bond बेंजीन में बात करें तो हर एक carbon पे यह एक एक होता है तो देखें, अगर हम बात करेंगे इसमें तो 6 तो sigma यह हो गए 6 sigma यह और 6 ही यह होंगे, carbon carbon वाले तो कितने हो गए? 12 sigma और pi bond कितने होते हैं? एक, alternate करके, 1, 2, 3 तो 3 pi bond नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहां sigma हुआ, यह sigma हुआ, यह sigma हुआ और इस carbon पे कितने hydrogen लगे हैं? 3, तो 3 sigma यह हो जाएंगे तो कितने sigma हो गए? 6 sigma और pi bond की बात करेंगे, तो 2 pi bond कितने sigma होंगे? carbon पे 3 hydrogen लग रहे हैं तो 3 sigma यह हो जाएंगे 1 sigma ही हो गया, 1 sigma ही हो गया 3 sigma हो गया, 3 sigma हो गया तो 3 और 3, 6 और 3 कितने? 9, तो 9 sigma और pi bond कितने होंगे? 2 pi bond होंगे क्योंकि एक टिपल बोन है एक टिपल बोन है